नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। देखिए, मंत्रिमंडल विस्तार जो है वो राजस्थान में होने वाला है। सवाल लगातार ये उठ रहा है कि VasundharaRaje सिंधिया, अब उनके करीबियों का क्या होगा, क्योंकि जो नए मुख्यमंत्री हैं bhajanlal sharma, वो लगातार पार्टी आलाकमान के साथ बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं। जो मंत्रियों की शपथ के लिए विधायकों के नाम फाइनल हुए हैं, उनकी लिस्ट भी भेजी जा चुकी है। इस दौरान कहा जा रहा है कि VasundharaRaje के किसी भी करीबी को मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिलेगी। ऐसे में राजे मुख्यमंत्री पद तो जाता हुआ देख पाई, उसे बर्दाश्त भी कर लिया, लेकिन अगर उनके करीबियों को मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली तो ऐसे में राजे का अगला कदम क्या होगा? क्या पार्टी के साथ कोई बड़ी बगावत करेंगी, जो लगातार जिससे लेकर कयास भी लगाए जा रहे हैं? इन्हीं तमाम मुद्दों को समझने के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी अबरार है। अबरार से इस चीज को समझेंगे। अबरार, देखिए, जो तीन राज्यों में पार्टी को जीत हासिल हुई, पूरा एक बड़ा फेरबदल देखा गया मुख्यमंत्रियों के लिए और यहां पर मंत्रिमंडल विस्तार के लिए भी छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में। अब बारी राजस्थान की है। कहा जा रहा है कि कल वहां भी मंत्रिमंडल का जो गठन है वो हो जाएगा। अगर राजे के करीबियों को जगह नहीं मिलती है तो वो राजे जो अब तक खामोश हैं, क्या वो अपनी नाराजगी को जाहिर करेंगी, कोई बड़ी बगावत करेंगी, या फिर इस बार भी वो चुपचाप रहते हुए पार्टी के फैसले को मान लेंगी?
देखिए, VasundharaRaje को एक बड़ा झटका लगा क्योंकि राजस्थान में जिस ढंग से जो है उनको ये लग रहा था कि विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद लगभग ये तय है कि VasundharaRaje को मुख्यमंत्री बना दिया जाएगा, लेकिन दरअसल बीजेपी की माइंड में कुछ और ही चल रहा था। बीजेपी ये चाह रही थी कि 2024 का चुनाव जीतने पर फोकस करना चाहिए, ना कि इस चुनाव को जीतने के बाद खुशी मनानी चाहिए। मुझे लगता है कि ये एक बेहतरीन फैसला था क्योंकि VasundharaRaje को लेकर के जनता के बीच कई बड़े सवाल है, भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप उनकी सरकार में जो है लगते नजर आए हैं और इस बात को लेकर के सचिन पायलट ने जो आवाज़ उठाई थी वो भ्रष्टाचार के खिलाफ ही आवाज़ थी और वो VasundharaRaje की सरकार में होने वाले भ्रष्टाचार को लेकर की थी। अब ऐसे में अगर VasundharaRaje को ही भारतीय जनता पार्टी आगे कर देती तो जाहिर सी बात है कि जिन जनता ने, जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को एक विकल्प के तौर पर, एक परिवर्तन के तौर पर वोट देकर सत्ता को बदला था, वो तो ठगे हुए महसूस करते। उनको तो ये लगता है कि हमने जो है एक सरकार से पीछा छुड़ाकर दूसरी सरकार को चुना, वो भी सरकार उस तरीके से उसी चेहरे को जो भ्रष्टाचार को लेकर के कोई भी सख्त कदम नहीं उठाता है उनको आगे कर रहा है। तो मुझे लगता है कि VasundharaRaje बिल्कुल इस समय ऐसी स्थिति में आ गई हैं कि वो खुल करके अब विरोध भी नहीं कर सकती हैं, क्योंकि अगर वो विरोध करती हैं तो जाहिर सी बात है कि उनके पास एक रास्ता बचेगा कि वो कांग्रेस में जाए। कांग्रेस में जाने के बाद उनको कांग्रेस आगे तो करेगी नहीं, क्योंकि अशोक गहलोत तो लगातार सत्ता से चिपक चिपके रहने वाले लोगों में से हैं। तो ऐसे में मुझे लगता है कि VasundharaRaje कहीं ना कहीं मजबूरी में भारतीय जनता पार्टी के साथ ही रहना चाहेगी, क्योंकि बीजेपी हो सकता है कि आने वाले दिनों में उनको कोई बड़ी जिम्मेदारी दे। अगर फिर दोबारा से उनकी सरकार जो है केंद्र में आ जाती है भाजपा की दो के बाद तो।
बिल्कुल, देखिए वाकई में देखना काफी अहम होगा कि क्या शिवराज सिंह चौहान की तरह VasundharaRaje को भी दिल्ली की सियासत में शामिल किया जाएगा, जिसके लगातार कयास भी लगाए जा रहे हैं। लेकिन देखना काफी अहम होगा कि राजस्थान के नए मंत्रिमंडल में आखिरकार किसे शामिल किया जाता है और किसे बाहर का रास्ता दिखाया जाता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें NEXT9NEWS के साथ।